हेलो लर्नर्स, आज के इस वीडियो में हम कन्वर्जन के कुछ सम्स करेंगे जहां हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना है। अगर आपको ये कन्वर्जन्स आते हैं तो आप वीडियो पॉज करके खुद को सॉल्व कर सकते हैं और लास्ट में आंसर्स मैच कर सकते हैं। और अगर आपको मेथड्स नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं, आप मेरे साथ साथ सम सॉल्व करिए। हमारा फर्स्ट सम है 5000 grams equal to how many kgs. यहाँ पर ग्राम है छोटा यूनिट और केजी है बड़ा यूनिट। ग्राम और केजी में क्या रिलेशन है? 1 kg equal to 1000 gram. जब हमें ऐसे कन्वर्ट करना है जहाँ छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कन्वर्ट करना है तो हमें डिवाइड करना होता है। तो हम यहाँ पे 5000 को कन्वर्ट करना है तो करेंगे 5000 डिवाइडेड बाय, किससे डिवाइड करेंगे? 1000 से। 5000 डिवाइडेड बाय 1000 इज 5, इसीलिए जो यहाँ पे भरा जाएगा वो है 5। 5 हमारा आंसर है। 5000 gram equal to 5 KG। हमारा नेक्स्ट सम है 9035 grams equal to how many KG। यहाँ पे ग्राम्स है छोटा यूनिट और केजी है बड़ा यूनिट। ग्राम्स और केजी में क्या रिलेशन है? 1 kg equal to 1000 gram, जो हमने पहले सम में भी देखा। हमें यहाँ पर छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कन्वर्ट करना है, तो हमने कैसे किया था? डिवाइड किया था। 9035 डिवाइडेड बाय 1000, ये हम करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि 9035 ग्राम्स कितने केजीज हैं। इसको डिवाइड करने का जो टेक्निक है वो है हम 9035 लिखेंगे और यहाँ पे एज इफ डॉट है, इसको हम 3 बार पीछे ले लेंगे क्योंकि हमें 1000 से डिवाइड करना है, तो डॉट आ जाएगा यहाँ पे 9.035। तो हमारा आंसर होगा 9.035 केजी। हमारा थर्ड सम है 535 centimetre equal to how many metre. यहाँ पर फिर देखेंगे हम कि सेंटीमीटर है छोटा यूनिट और मीटर है बड़ा यूनिट, और इन दोनों में जो रिलेशन है वो है 1 मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर। हमें छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कन्वर्ट करना है, इसीलिए हम 535 को डिवाइड करेंगे कौन से नंबर से? 100। हमने जैसे लास्ट सम में देखा था, इसको डिवाइड करने का जो ट्रिक है वो है हम 535 लिखेंगे और इमेजिन करेंगे कि यहाँ पर एक डॉट है, क्योंकि हमें दो ज़ीरोस है 100 में, तो हम इसे दो बार बैकवर्ड लाएंगे और यहाँ पर डॉट पुट कर देंगे, तो हमारा आंसर होगा 5.35। सो 535 centimetre equal to 5.35 metre.
हमारा लास्ट सम है 300 millimetre M M is millimetre equal to how many centimetres. Millimetre एक छोटा यूनिट है और सेंटीमीटर मिलीमीटर से बड़ा है। इन दोनों में जो रिलेशन है वो है one centimetre equal to ten millimetre. तो हमें क्या करना है, हमें छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कन्वर्ट करना है, इसीलिए हमें डिवाइड करना होगा, हंड्रेड को डिवाइड करना होगा किस नंबर से, टेन। तो यहाँ पे हमने जैसे पहले ट्रिक सीखा था, यहाँ पे सोचेंगे कि एक डॉट है उसे टेन यानी कि वन ज़ीरो यानी कि वन प्लेस बैकवर्ड लाएंगे, यानी कि पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा थर्टी पॉइंट ज़ीरो यानी कि थर्टी। तो three hundred M M equal to thirty centimetre, ये है हमारा आंसर। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल Maths Tube Learning को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.